नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है JK ITI Mantra YouTube channel में। DRDO Admin and Allied के एडमिट कार्ड जारी हो चुके हैं और मैंने एक कंप्लीट वीडियो बना दिया है कि किस प्रकार से आप अपनी एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। यदि अभी आपने एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं किया है तो कर लीजिए, हो सकता है कुछ टाइम बाद साइट में ज़्यादा ट्रैफिक होने की वजह से साइट काम करना बंद कर दे, तो आपको जल्द से जल्द अपने एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लेने चाहिए। स्टडी मटेरियल के लिए आप चैनल की प्लेलिस्ट पर विजिट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट है DRDO admin and allied. Fireman कहीं चाहे एडमिन एंड अलाइन कहीं, फायरमैन एक पोस्ट है और एडमिन एंड अलाइन के नाम से पूरी वैकेंसी है जिसमें टेंथ ट्वेल्थ वाली सारी पोस्ट आ जाती है। सबका कॉमन एग्जाम का सिलेबस है और सब एक ही आपका रहेगा कि किस प्रकार से एग्जाम होना है, यानी कि एग्जाम पैटर्न भी सेम है। चलिए शुरुआत करते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि लाइक ज़रूर कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए। आज इस वीडियो में मैं आपको सिलेबस और एग्जाम पैटर्न तो बताऊंगा ही, साथ में उसके साथ सिलेक्शन के लिए अब आपको कौन सी स्मार्ट ट्रिक यूज करनी है वो भी बताऊंगा। आपके बहुत ही नियर एग्जाम है या बहुत ही पास में एग्जाम है, जैसे तेरह मार्च को है, किसी के उन्नीस मार्च को है, किसी के बीस मार्च को है, तो आपके एग्जाम पास में ही बहुत कम टाइम है, आपको अब स्टडी शुरू कर देनी चाहिए या फिर स्टडी में थोड़ा टाइम और बढ़ा देना चाहिए। चलिए शुरुआत करते हैं। पहले तो आपके सामने है आपका सिलेबस। सिलेबस सबको पता है, लेकिन फिर से रिवीजन करना जरूरी है कि सिलेबस में कोई आपका टॉपिक, कोई आपका पार्ट छूट तो नहीं रहा है। जैसे सीबीटी एग्जाम होगा वो आपका पहला स्टेज है और सीबीटी एग्जाम ही अभी हो रहा है, तो आपको इसी पर ध्यान देना है। क्या होगा, चालीस क्वेश्चन होंगी जनरल हिंदी के और चालीस क्वेश्चन होंगे जनरल इंग्लिश के। तो मैं इस पर वीडियोज बना चुका हूं, आप इनकी क्वेश्चन देख सकते हैं जनरल इंग्लिश और जनरल हिंदी की। साथ ही मैं अब आपको रेगुलर मॉडल पेपर प्रोवाइड करवाऊंगा। पिचहत्तर क्वेश्चन होंगे जिनमें आपकी क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, जिन्हें कहते हैं टेंथ लेवल की मैथ, रीजनिंग। तो रीजनिंग के लिए मैं आपको ये वीडियो सजेस्ट करूंगा, आप इस वीडियो को जाकर देखिए। जितने भी वीडियो का मेरी ये थंबनेल रखा हुआ है उन पर पूरा मॉडल पेपर है, आप देख लीजिए, आपकी तैयारी कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद देखिए general awareness and general English. तो जनरल अवेयरनेस है उसके भी मैंने वीडियोज़ प्रोवाइड करवा रखे हैं, आप जाकर जरूर देखिए, प्लेलिस्ट चेक करते ही आपको मिल जाएगा। मैक्सिमम अस्सी मार्क्स का ऊपर वाला होगा, यानी कि चालीस चालीस क्वेश्चन है तो अस्सी मार्क्स हो गई, साठ मिनट मिलेंगे और नीचे वाले पिचहत्तर क्वेश्चन के लिए भी साठ मिनट मिलेंगे। अब देखिए क्या है, पिचहत्तर क्वेश्चन और अस्सी क्वेश्चन आप कह सकते हैं कितने क्वेश्चन हुए, तो आप कहेंगे एक सौ पचपन क्वेश्चन हो गई और एक सौ बीस मिनट का आपके टाइम होगा। दूसरा जो दे रखा है वो स्किल टेस्ट है, लेकिन हालांकि वो बाद में लिया जाएगा, वो आपको ध्यान नहीं देना है। ये आपका मेन सिलेबस है तो लगभग सभी के लिए सेम है, आपको इन्होंने दे रखा है। अब देखिए मैं आपको कुछ स्मार्ट ट्रिक बता देता हूँ जिससे आप कर सकते हैं। जनरल अवेयरनेस में आपको यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सही करने हैं। पहले तो मैं जनरल इंग्लिश का बताता हूँ। जनरल इंग्लिश आती है आपकी टेंथ लेवल की, जिसमें आपको चालीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे और ये क्वेश्चन होंगे सारी ग्रामर के, जैसे कि।
एडवर्ब का क्वेश्चन आ जाएगा, आपके प्रीपोजिशन आ जाएंगे, आर्टिकल आ जाएंगे। तो इन पर मैंने आपको कंप्लीट वीडियो दे रखा है। आपको दो प्लेलिस्ट देखनी है। यदि आप सारे क्वेश्चन सही करना चाहते हैं टेंथ लेवल की, तो आपको दो प्लेलिस्ट पर विजिट करना है। पहली प्लेलिस्ट है आपकी DRDO Admin and Allied की, और दूसरी प्लेलिस्ट है DRDO and UPPCL TG2। इस नाम से आपको प्लेलिस्ट मिलेगी। वो वाली ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एडमिन एंड अलाइन से ज़्यादा इंपॉर्टेंट वो है। टेंथ बेस की ग्रामर मैंने यहाँ करवा रखी है, सारे जनरल अवेयरनेस और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको पढ़ने हैं। साथ में आपको डीआरडीओ के लिए मैंने एक 750 यानी कि 700 से मान सकते हैं 700 से ज़्यादा क्वेश्चन की एक पीडीएफ बनाई है, वो आपको डाउनलोड कर लेनी है। लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, जो पूरी DRDO admin and align drdo ceptam 10 पर बनाई है, आप जाकर परचेज कर सकते हैं। अब ऑनलाइन पेपर से पहले आपको मॉडल पेपर देने हैं, तो मॉडल पेपर मैं इस चैनल पर प्रोवाइड करवाऊंगा। साथ ही आपको कहाँ जाना है, साथ ही आपको डीआरडीओ की वेबसाइट पर भी मॉडल पेपर दे रखे हैं, वहाँ से भी पढ़नी है। तो ये रहा आपका सिलेबस, इसके अकॉर्डिंग तैयारी कीजिए। ये सिलेबस है। अब देखिए मैं आपको बता दूं, सिलेबस तो है लेकिन इनमें क्या क्या आता है। जैसे कि जनरल हिंदी में क्या आता है, तो जनरल हिंदी एक फिक्स सब्जेक्ट नहीं है, इसमें क्या क्या आएगा मैं आपको कंप्लीट बता देता हूँ। जनरल हिंदी में आएगा आपके ग्रामर आ सकती है, व्याकरण जिसे कहते हैं वो आएगी। उसके बाद कुछ कवियों के बारे में जैसे पूछ सकते हैं, साहित्य वाली होती है ना, जिसे हम हिंदी लिटरेचर पढ़ते हैं उस टाइम पढ़ते हैं, वो वाले क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जैसे एक आपको पंक्ति देंगे और पूछेंगे इसमें कौन सा अलंकार है, अनुप्रास है, यमक है, श्लेष है, रूपक है, कौन सा अलंकार है। फिर आपको कह देंगे ये पंक्ति किस कवि की है, वो भी आपको बताना है। यानी कि इसमें 40 क्वेश्चन आएंगे तो हार्ड लेवल के भी होंगे। हिंदी में आपको इस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो आपको पढ़ना है संधि समास, ये आपके उपसर्ग प्रत्यय, ये छोटे टॉपिक होते हैं होंगे। लेकिन हार्ड लेवल में क्या होंगे तो कवियों से संबंधित पूछे जाएंगे। भारतेंदु हरिश्चंद्र कौन था, उनका जन्म मृत्यु पूछा जा सकता है, उनकी प्रमुख कृतियाँ कौन सी नहीं है, ऐसा करके ऑप्शन आ सकता है। तो ये आपको पढ़ने हैं। ये भी टेंथ लेवल में आ जाते हैं हालांकि। और उसके बाद इंग्लिश में, तो इंग्लिश में कवियों से संबंधित तो नहीं पूछी जाएंगी, हालांकि एक्टिव पैसिव डायरेक्ट इनडायरेक्ट ये सारे आपके आएंगे, तो आपको इससे क्वेश्चन करने हैं। जनरल अवेयरनेस में स्टैटिक जीके आता है, आपको पता होगा। स्टैटिक जीके में क्या होता है, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो तो आएंगे, जैसे कि नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है, ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं। नीति आयोग का अध्यक्ष कौन है, ये भी आ सकता है। कब स्थापना हुई, योजना आयोग के बारे में आ सकता है, कब तक चला, कब स्थापना हुई। और एक वो क्वेश्चन आता है कि दिल्ली चलो आंदोलन का दूसरा नाम क्या है। तो आपको इस प्रकार के क्वेश्चन पढ़ने हैं जो मैंने आपको पहले से करवा रखे हैं। साथ में करंट अफेयर्स के क्वेश्चन आएंगे, करंट अफेयर्स के बहुत सारे क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं। देखिए इसमें क्या है, 75 क्वेश्चन आएंगे, इसमें 1, 2 और 3 आपके पार्ट शामिल है। जनरल इंग्लिश आई थिंक गलती से टाइप हो गया होगा, है ना, जनरल इंग्लिश पहले दे रखा है, तो आपका सारा एक ही पेपर होगा। तो मान लेते हैं कि 25-25 क्वेश्चन सबके आएंगे, तो करंट अफेयर्स के भी आपको 5 से 10 क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। तो करंट अफेयर्स के क्वेश्चन भी मैं साथ साथ प्रोवाइड करवाता हूं। और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको यही बता देता हूं, करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है कि अभी आपके 49 नंबर के चीफ जस्टिस कौन है, 47 के कौन है, 50 के कौन है, 48 के कौन है, ये सारे पूछे जाते हैं जो मैंने आपको करवा रखे हैं। साथ में एक और टॉपिक से क्वेश्चन आते हैं, वो है प्रमुख नियुक्तियाँ। अभी अभी कौन सी नियुक्तियाँ हुई वो भी क्वेश्चन आता है, तो मैंने इसका एक कंप्लीट वीडियो बनाकर देख सकते हैं। आप हमारी प्लेलिस्ट में जाइए और वहाँ से देख लीजिए प्रमुख नियुक्तियाँ कौन कौन सी हुई है, उनसे एक दो जरूर क्वेश्चन आएंगे। एस टी ए बी में भी आए थे, टेक्नीशियन ए में भी आए थे और यहाँ भी आपको देखने को मिलेंगे। तो आप अपने अकॉर्डिंग तैयारी कर सकते हैं। प्लेलिस्ट आपके सामने है, बुक आपके सामने पीडीएफ है, आप डाउनलोड कर लीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का यहाँ तक देखने के लिए।